और ये बड़ी खबर आपकी टीवी स्क्रीन पर, हाथरस कांड पर वकील AP Singh का बयान आया है। मृतकों के परिजनों की देखभाल करेगा ट्रस्ट, बाबा का ट्रस्ट देखभाल करेगा, जिम्मेदारी लेगा, जिसमें शिक्षा, स्वास्थ्य और शादी तक की जिम्मेदारी उठाने के लिए तैयार है। 2 जुलाई को हादसे में 121 लोगों की जान चली गई थी और 121 इन लोगों के परिवारों की, उनके बच्चों की जिम्मेदारी उठाने की बात कर रहा है ट्रस्ट।
हाथरस में हुई भगदड़ के मामले में जिस मुख्य आरोपी की यूपी पुलिस को तलाश थी, उस मुख्य आरोपी वेद प्रकाश मधुकर ने सरेंडर कर दिया और ये दावा करने वाले सुप्रीम कोर्ट के वरिष्ठ वकील AP Singh हमारे साथ हैं। सर, मधुकर ने सरेंडर कर दिया क्या?
मैंने आपसे, आपकी News24 से, आपका रिनाउंड न्यूज़ चैनल है, पूरे देश में देखा जाता है और सत्यता के लिए देखा जाता है, सच्चाई के लिए। आप देश की बात करते हैं, ग्राउंड जीरो पर रिपोर्टिंग करते हैं। मैंने आपसे दोपहर को वादा किया था कि एफआईआर में मुझे एक ही नाम बताया गया, देव प्रकाश मधुकर। वो मुझे पता चला, उसने मुझसे संपर्क किया बीइंग ए मानव मंगल मिलन सद्भावना समागम के काउंसिल होने के नाते, और उनके आधार पर ये देखा गया कि हमें लगा कि ये, उन्होंने कहा हॉस्पिटलाइज है, आपसे भी मैंने शेयर की, हार्ट पेशेंट है, पुराना हार्ट पेशेंट है, इंजीनियर है, मुख्य व्यवस्थापक किसी का पहला नंबर तो होगा, 1 2 3 4 5 6 कोई तो होगा। ये पढ़े लिखे थे, सामाजिक व्यक्ति थे, इसलिए इनका रखा। एसटीएफ पर विश्वास करता हूं, एसआईटी पे विश्वास करता हूं, ऑनरेबल हाई कोर्ट के रिटायर्ड जस्टिस पर भरोसा करता हूं, उत्तर प्रदेश सरकार पर भरोसा करता हूं कि वो पूरी अच्छी निष्पक्ष जांच करें। हमारे मेडिकल स्टाफ ने, हमारी मीडिया ने, हमारे एनजीओ ने, लोगों ने एक दिन में 3-3 यूनिट ब्लड दिए। डॉक्टर ने कहा 2 से ज्यादा नहीं लेंगे, उसने कहा नहीं मैं मरूंगा नहीं, आप ब्लड लीजिए मेरा तीसरा।
नहीं, आपने कमियों की बात कर दी, आपने कमियों की बात कही, आपने कहा कि बाबा वहाँ नहीं थे, वो 35 मिनट पहले चले गए थे, लेकिन बड़ा सवाल जो हर किसी की जहन में आज भी है कि 121 मौतों का जिम्मेदार कौन, मैं आपसे ये जानना चाहूँगा।
वो असामाजिक तत्व, वो एंटी सोशल एलिमेंट्स जो जानबूझकर उसमें गए, वो हो सकता है सनातन धर्म के विरोधी हो, हो सकता है नारायण साकार हरि के विरोधी हो, हो सकता है नारायण साकार हरि की लोकप्रियता से परेशान हो, हो सकता है सनातन धर्म को, हिंदू धर्म को या इस तरह से बदनाम करने की साजिश कर रहे हो। उन्हें भी इतनी आशा नहीं होगी, वो चाहते होंगे थोड़ा सा कर दें, लेकिन वो इतना बिगड़ा माहौल कि वो 121 लोगों की मौत हो गई और इतने इंजर्ड हो गए। आपके News24 के सामने कमिटमेंट है, जब भी जहां उन्हें बुलाया जाएगा वो पूरी तरह से जांच में भाग लेंगे। भारत में रह रहे हैं, कहीं छिपे नहीं हैं, कहीं नहीं गए हैं, ना अंडरग्राउंड आपको मिलेंगे, ना कहीं आपको एयरपोर्ट बॉर्डर कहीं भागते मिलेंगे।
जी बिल्कुल, देखिए ये वरिष्ठ वकील AP Singh हैं जिन्होंने ये बात कही कि ये पूरी घटना जो है वो कहीं ना कहीं एक साजिश की तरफ इशारा करती है और बाबा कहीं नहीं गए हैं, जब भी पुलिस को जरूरत होगी बाबा पुलिस के सामने हाजिर होंगे। कैमरा नितिन के साथ विमल कौशिक, News24, कासगंज, उत्तर प्रदेश।